ममता जी जब से आई हैं क्या कान में फूंक के चली गई हैं नीतीश जी को। बंगाल जैसी सरकार आज बिहार में चल रही कि विरोधी को लाठी मारना है, गोली मारना है, जनता कुछ बोले तो उस पर गोली चला देना है। देखिए, जिस तरह सूरज का उगना तय है, देख रहे हैं सूरज की किरणें आपको, उसी तरह मोदी का आना तय है।
हाँ, सोच के लोग है, आप live cities देख रहे हैं। देश में अब इंडिया वर्सेस एनडीए की लड़ाई होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल ही कहा है कि तीसरी टर्म में जब हम आएंगे तो देश की इकोनॉमी जो है वो तीसरे स्थान पर, देश की जो इकोनॉमी है वो अगर हम वर्ल्ड की बात करें, दुनिया की बात करें तो तीसरे स्थान पर होगी। इंडिया की इकोनॉमी अब तीसरे स्थान पर जाने वाली है, लेकिन इंडिया की लड़ाई एनडीए से होनी है। इंडिया, शाहनवाज़ हुसैन हमारे साथ हैं, बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं। इंडिया से लड़ेंगे आप लोग,
इंडिया का मतलब वही नेता हैं जो इकट्ठे हो गए। इंडिया मतलब भारत है, और कोई नाम रख ले, आप जाइएगा गांव में, कोई अपने बेटा का नाम कलेक्टर रख लेता है तो क्या वो कलेक्टर हो जाता है? भाई, नाम रखने से आप पूरे इंडिया का नेतृत्व कर लेंगे। हिंदुस्तान के दिल में बसते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। 140 करोड़ जनता प्यार करती है। पहली बार बने, 5 साल में काम करके दिखाया और 10 नंबर पे थे, 5 नंबर पे इकोनॉमी आ गई। फिर से जीतेंगे तो टॉप 3 में ले आएंगे भारत की इकोनॉमी को। आज नरेंद्र मोदी जी का कोई तुलना नहीं है, कोई बराबरी नहीं है। पूरा देश नरेंद्र मोदी जी के साथ है। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास है। पूरी ताकत से हम लोग।
लेकिन एनडीए अब है कहाँ? नीतीश जी कल ही तो कहे थे कौन सा एनडीए, पहले अटल जी के समय में एनडीए था, अब एनडीए कहाँ है, कौन है, कोई जानता भी है जो दलों में बैठे हुए थे लोग?
अब अटल जी ने तो लालू जी से अलग करके उनको अपने साथ जोड़ा था, तो ना अटल जी हैं ना वो लालू जी से अलग हैं। तो अगर अटल जी नहीं हैं और वो एनडीए है, तो Nitish Kumar जी भी तो आरजेडी के खिलाफ, आरजेडी के विरोध में उनका उदय हुआ था। आज तो वो आरजेडी के साथ हैं, तो न वो नीतीश जी हैं न वो अटल जी को याद करें इस बात के लिए।
लेकिन आप मतलब गारंटी आप भी दे रहे हैं कि अगले साल आएंगे तो मोदी ही, आपको लगता है सर?
देखिए, जिस तरह सूरज का उगना तय है, देख रहे हैं सूरज की किरणें आपको, उसी तरह मोदी का आना तय है।
हाँ, सोच के
आसमान में लिखी हुई इबारत मुझे तो पढ़ाई दे रही है, आपको दिखाई नहीं दे रही आलोक जी? आएंगे तो मोदी ही।
बड़े बड़े विपक्षी नेता एकजुट हो गए हैं, बेंगलोर में भी आपने देखा, आप महाराष्ट्र में बैठेंगे।
अब क्या हो जाएगा, यहाँ ममता जी आकर कितना वोट बढ़ा देंगी नीतीश कुमार जी का, और नीतीश कुमार जी बंगाल में जाके कितना वोट बढ़ा देंगे। ममता जी जब से आई हैं क्या कान में फूंक के चली गई हैं नीतीश जी को। बंगाल जैसी सरकार आज बिहार में चल रही, जैसे बंगाल में है लाठी गोली की सरकार। अब यहाँ नीतीश कुमार जी लाठी गोली से अलग रहते थे। नीतीश बाबू को क्या हो गया? सुशासन बाबू कहलाते थे, आज लाठी और गोली की सरकार उनकी कहला रही है।
नहीं, जो कटिहार में गोली चली आप उसकी जिक्र कर रहे हैं,
भाई बिजली क्या कसूर था उन लोगों का? बिजली मांग रहे थे, आप तो कह रहे थे कि हमने गांव-गांव बिजली पहुंचा दी।
लेकिन जानकारी ये मिली प्रशासन की ओर से कि उपद्रव किया तो गोली चलानी पड़ी, 2 लोग मर गए।
यानी इस तरह गोली चला देंगे, नेताओं पे लाठी चला देंगे, सांसद विधायक को पीट देंगे। ये ममता जी वाला फॉर्म बंगाल मॉडल कब से ले आए? ये ममता जी यहाँ आई हैं उसके बाद से खाली लाठियाँ चल रहा है, कभी शिक्षक पे, कभी मेडिकल के लोगों पे, कभी नेताओं पे, अब तो गोली भी चलने लगी।
अब भी विरोध करेंगे, गोली चल रही है आप, क्योंकि आप कह रहे हैं बंगाल मॉडल लागू हो रहा है ना।
नहीं, ये महागठबंधन के लोगों ने जो बैठक की उसका एक ही असर हुआ, ममता जी तो यहाँ से कुछ सीख के नहीं गई, लेकिन अपना जो मंत्र है वो कान में फूंक कर चली गई हैं कि विरोधी को लाठी मारना है, गोली मारना है, जनता कुछ बोले तो उस पर गोली चला देना है। ये कौन सा मॉडल अपना लिया है?
कौन सा मॉडल अपना लिया है? शाहनवाज़ हुसैन ने बड़ी बात की है, ममता दीदी ने नीतीश कुमार के कान में क्या फूंक दिया है जिसके बाद अब बिहार में लाठी और गोली चलने लगी है। शाहनवाज़ हुसैन ने कैसे पलटवार किया और दावा किया आएंगे तो मोदी ही। आप live cities के साथ बने रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।